Hello children, welcome to Let's Learn Primary Basics.
प्यारे बच्चों, क्या आप जानते हैं भारत के राष्ट्रीय पर्व कौन से होते हैं? जी हाँ, स्वतंत्रता दिवस, गणतंत्र दिवस और Gandhi Jayanti. 2 October इतना खास क्यों है कि उसे राष्ट्रीय पर्व का दर्जा दिया गया? तो प्यारे बच्चों, 2 October 1869 यानी 2 October 1869 को करमचंद और पुतलीबाई के घर एक बालक ने जन्म लिया जिसका नाम था मोहनदास करमचंद Gandhi. उन्हें हम Mahatma gandhi के नाम से भी जानते हैं। Gandhi ji ने अपनी प्रारंभिक पढ़ाई भारत में पूरी की, फिर वे इंग्लैंड में कानून की पढ़ाई करने चले गए। दक्षिण अफ्रीका में कानून का अभ्यास करने के बाद वे 1915 में भारत लौटे और अंग्रेज़ों के खिलाफ स्वतंत्रता संग्राम में हिस्सा लिया। आज़ादी दिलाने के लिए उन्होंने चंपारण सत्याग्रह आंदोलन, असहयोग आंदोलन, दांडी मार्च व भारत छोड़ो आंदोलन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई और देश का नेतृत्व किया। बच्चों, क्या आप जानते हो Gandhi ji को राष्ट्रपिता या बापू क्यों कहते हैं? 1944 में सुभाष चंद्र बोस ने रंगून से एक रेडियो कार्यक्रम में Gandhi ji को राष्ट्रपिता कहकर संबोधित किया था और आज़ाद हिंद फौज के गठन पर उसके लिए आशीर्वाद मांगा था। तभी से Gandhi ji को हम सभी राष्ट्रपिता या बापू के नाम से जानते हैं। हम सभी Gandhi ji को Mahatma gandhi भी कहते हैं। वो इसलिए कहते हैं क्योंकि महात्मा का अर्थ होता है महान आत्मा। और प्यारे बच्चों, Gandhi ji को महात्मा की उपाधि मिली हमारे देश के महान कवि व नोबेल पुरस्कार विजेता रविंद्रनाथ टैगोर जी से। प्यारे बच्चों, Gandhi ji ने सत्य और अहिंसा के पथ पर चलकर भारत को अंग्रेज़ों की गुलामी से आज़ाद कराया था। आजीवन अहिंसा और सत्य के मार्ग पर चलने वाले बापू ने सभी लोगों को मानवता का पाठ पढ़ाते हुए जीवन जीने का सही तरीका सिखाया। इसीलिए Gandhi Jayanti को अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। हमारे देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के आह्वान पर पहली बार 2 October 2014 को स्वच्छ भारत मिशन लॉन्च किया गया। तभी से भारत में हर साल 2 October को स्वच्छता दिवस मनाया जाता है।
भारत के साथ साथ विदेशों में भी Gandhi ji की महानता के लोग मुरीद थे, उनके फ़ैन थे। इसीलिए 1930 में अमेरिका की लोकप्रिय मैगज़ीन टाइम्स मैगज़ीन ने Gandhi ji को मैन ऑफ the year उपाधि से नवाजा था। Gandhi ji को पाँच बार नोबेल पुरस्कार के लिए भी नॉमिनेट किया गया, लेकिन 1948 में नोबेल पुरस्कार मिलने से पहले उनकी हत्या हो गई थी। वैसे तो Gandhi Jayanti पर बापू को याद करने के लिए देश भर में कार्यक्रम होते हैं, परंतु प्रमुख कार्यक्रम दिल्ली के राजघाट पर होता है, क्योंकि राजघाट Gandhi ji का समाधि स्थल है। इस दिन देश के राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री व अन्य नेतागण राजघाट पर बापू की समाधि पर श्रद्धा सुमन अर्पित करते हैं। अब बात करते हैं 2 October 1904 में जन्मे नन्हे लाल बहादुर श्रीवास्तव का, जिनका जन्म मुगल सराय उत्तर प्रदेश में हुआ था। बड़े होकर लाल बहादुर श्रीवास्तव भारत के दूसरे प्रधानमंत्री बने, जिन्हें आप सभी lal Bahadur Shastri ji के नाम से जानते हैं। बच्चों, वे पढ़ाई में इतने अच्छे थे कि उनकी शैक्षणिक उपलब्धियों के आधार पर उन्हें Shastri की उपाधि से नवाजा गया और तभी से उनका नाम पड़ा lal Bahadur Shastri. Shastri ji का जीवन संघर्षों से भरा रहा। उन्होंने आज़ादी की जंग में शामिल होने के लिए अपनी पढ़ाई छोड़ दी और 17 वर्ष की उम्र में स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान उन्हें गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया। देश को आज़ाद करवाने में Shastri ji ने अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। 9 जून 1964 को उन्होंने भारत के दूसरे प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली। वे अपने सरल स्वभाव, ईमानदारी तथा सादगी के लिए जाने जाते थे। उनका जीवन प्रधानमंत्री बनने के बाद भी एक साधारण व्यक्ति जैसा ही रहा। वे प्रधानमंत्री आवास में खेती करते थे। कार्यालय से मिले वेतन और भत्ते से ही वे अपने परिवार का गुजारा करते थे। एक बार उनके बेटे ने प्रधानमंत्री कार्यालय की गाड़ी का इस्तेमाल किया तो उन्होंने उसका पूरा भुगतान खुद अपने खर्चे से किया। जब Shastri ji देश के प्रधानमंत्री बने तब देश में अनाज का संकट था और मानसून भी कमज़ोर था। ऐसे में देश में अकाल की नौबत आ गई थी और देश के किसानों का हौसला बढ़ाते हुए उन्होंने अगस्त 1965 में दशहरे के दिन दिल्ली के रामलीला मैदान में जय जवान जय किसान का नारा दिया। उन्होंने भारत पाक युद्ध में भी भारत का नेतृत्व किया और अपने नारे से उन्होंने किसानों के साथ साथ सैनिकों का भी मनोबल बढ़ाया था।
वे भारत के प्रथम आर्थिक सुधारक रहे। साथ ही परमाणु बम परियोजना की शुरुआत उन्होंने की। हरित क्रांति व श्वेत क्रांति की शुरुआत कर दूध के व्यापार से देश को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहुंचाया। तो प्यारे बच्चों, आज हम पूरे भारत देश के साथ इन दो महापुरुषों को श्रद्धा सुमन अर्पित करते हैं। अगर आपको Gandhi ji और Shastri ji पर जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और लाइक कीजिए। आगे भी हम ऐसे ही नई नई वीडियोस लेकर आते रहेंगे। तब तक कीप लर्निंग एंड।